21 अक्टूबर को होने वाले बिहार उपचुनावों के लिए अब सभी राजनितिक दल पूरे तरीके से अपने अपने काम का आज में लग गए हैं एक के बाद एक धड़ा धड़ रैलियों का भी सिलसिला शुरू हो चुका है ऐसे में इस बार आरजेडी निता और बिहार के पूर उप्पुमुक्यमंत्री तेजस्वी यादव जीत के लिए कोई कमी कसर नहीं चोड़ना चाहते हैं बता दे आपको कि हाल ही में नाथ नगर विधान सवा सीट के लिए यहां पर तेजस्वी यादव नाथ नगर पहुंचे बता दे आपको कि भागलपुर से करीब नाथ नगर पहुंचकर तेजस्वी यादव ने जनसलाव इकठा किया बड़ी बात ये रही कि तेजस्वी आदव यहां नात्रगर में अपनी उमीदवार राविया खातून के लिए चुनाव प्रचार कर रहे थे बदा दे आपको कि जिस तरीके से बिहार उप्चुनाव को देखा जा रहा है ये अगले साल होने वाले विधान सबा चुनावों से पहले सेमी फाइनल के तौर पर देखा जा रहा है वहीं दूसरी तरफ NDA की तरफ से यहां पर नितिश कुमार कप्तान जरूर है लेकिन अभी भी जेडियू पूरे तरीके से ध्वस दिखाई पड़ रही है दड़ा दड़ रैलियों के चलते यहां पर तेजस्वी यादव लगातार सुर्कियां मटोर रहे हैं हालाकि बिहार में आई बाढ़ को लेकर कई मुद्धे सामने आये हैं कहीं न कहीं युवाओ को रोजगार देने का मुद्धा सबसे उपर यहां पर नातनगर से निकल कर आया है यहां पर पिछडी और अद्धी पिछडी जातियों के लिए भी समर्थन हासिल करने की कोशिश की जा रही है यहां रही हम यह कह सकते हैं कि तेरस्वी यादव की रैली का असर पूरे तरीके से नातनगर के लोगों पर पड़ा है और राविया खातून की जीत लगभग तैमानी जा रही है पता दें आपको कि नातनगर में एक लंबा मुस्लिमों का वोट बैंक भी है जिसकी वज़े से राविया खातून को यहां पर आरजेडी का एक बड़ा उमीदवार माना जा रहा है अब देखना होगा कि 24 अक्टूबर को आने वाले नतीजों में उपचुनावे नातनगर के लोग किसे समर्थन नेते हैं मजुदा हालात को अगर दिखा जाए तो यहां का समर्थन आरजेडी को ही जादा दिखाई पड़ रहा है एल्डी न्यूस रूम के रिपो